हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani. आज हम इस वीडियो के थ्रू ट्वेल्थ क्लास के Business Studies का एक चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है financial management, financial decision and financial planning. ये तीनों टॉपिक हमारे एक साथ आपके ट्वेल्थ क्लास के Business Studies के अंदर हमको कवर करने हैं। तो सबसे पहले हम इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि Financial management क्या होती है। हिंदी में मैं इस चैप्टर का नाम आपको बता देता हूं, वित्तीय प्रबंध, वित्तीय निर्णय और वित्तीय नियोजन। मतलब हमको क्या करना है, पैसे की management सीखनी है। पैसे को हम आपके Business की लैंग्वेज में बोलते हैं हिंदी में वित्त। क्या बोलते हैं? वित्त। वित्त को इंग्लिश में बोला जाता है फाइनेंस। मतलब हमको फाइनेंस की management, फाइनेंस की ही decisions और फाइनेंस से रिलेटेड ही क्या करनी है, planning करनी है। तो सबसे पहले हम इस चैप्टर के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। इस चैप्टर के अंदर हमको ये चैप्टर क्यों स्टडी करने को मिल रहा है। देखिए, एक Business में बहुत सारी एक्टिविटीज की जाती हैं। उन सारी एक्टिविटीज को करने का पर्पस क्या होता है? प्रॉफिट कमाना। और उस प्रॉफिट को कमाने के लिए जो भी एक्टिविटीज हम करते हैं, उन एक्टिविटीज को करने के लिए हमको पैसे की जरूरत होती है। पैसा बोले तो फाइनेंस, हमको फाइनेंस की जरूरत होती है। तो उस फाइनेंस को लेकर ही हमको क्या सीखना है कि उस फाइनेंस का management कैसा किया जाए, उस फाइनेंस को लेकर decisions कैसे लिए जाएं, उस फाइनेंस को लेकर planning कैसे की जाए। तो हम अब सबसे पहले स्टार्ट करने जा रहे हैं फाइनेंस का अपने को management कैसे करना है। सिंपल सी बात है, Business में काफी सारी एक्टिविटीज होती हैं, सारी एक्टिविटीज का पर्पस प्रॉफिट कमाना, और उस प्रॉफिट को कमाने के लिए जो भी एक्टिविटीज हम कर रहे हैं उन एक्टिविटीज को करने के लिए हमको पैसे की जरूरत होती है। तो हमको पैसे का management करना बहुत जरूरी है। और उस पैसे के management के करने को लेकर हमारे सामने सबसे पहले तीन क्वेश्चंस आते हैं। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है कि हमने जितनी भी Business एक्टिविटीज करनी है उन सारी एक्टिविटीज के लिए पैसा कहां से आएगा। दूसरी बात, पैसा आने के financial रिसोर्सेज कौन-कौन से होंगे। ठीक है, पैसा पहली बात तो कौन-कौन सी Business एक्टिविटी के लिए पैसा चाहिए, कितना पैसा चाहिए, ये हम यहाँ पे पता लगा लेते हैं, कितनी पैसे की जरूरत है। पैसे की जरूरत को पता करने के बाद हम ये पता करते हैं कि कौन-कौन से financial रिसोर्सेज से पैसा आने वाला है। तीसरी बात, Business में जो भी एक्टिविटीज होती हैं किस लिए होती हैं? प्रॉफिट कमाने के लिए। जब भी प्रॉफिट होगा तो अब हमको इस प्रॉफिट में से ये भी क्वेश्चन आता है हमारे सामने कि इसमें से कितना प्रॉफिट हम बांट दें और कितना प्रॉफिट हम Business के अंदर होल्ड करके रख लें, क्योंकि Business में जब भी प्रॉफिट होता है सारा का सारा प्रॉफिट कोई भी Business अपने शेयर होल्डर्स में डिवाइड नहीं करता है। तो जितना भी प्रॉफिट होगा, अब हमको ये भी सीखना है कि इस प्रॉफिट में से कितना प्रॉफिट हमको डिवाइड करना है और कितना प्रॉफिट हमको Business में होल्ड करके रखना है। तो Business के अंदर फाइनेंस के management को लेकर, मैं आपको फिर से रिपीट कर रहा हूं, Financial Management को लेकर हमारे सामने तीन क्वेश्चंस आकर खड़े होते हैं। पहली बात, कितनी फाइनेंस की जरूरत है, मतलब हम फाइनेंस की नीड की बात सबसे पहले नंबर पे करेंगे, कितनी फाइनेंस की जरूरत है, फिर उस फाइनेंस का पैसा आएगा कहां से, financial रिसोर्सेज कौन-कौन से होंगे, फिर Business में जो प्रॉफिट होगा उस प्रॉफिट को हम कितना डिवाइड करेंगे और कितना होल्ड करके रखेंगे। तो ये सारी बातों के जवाब हमको कहां मिलते हैं, Financial Management में। मैं आपको फिर से रिपीट कर रहा हूं, ये टॉपिक जो अभी हमने स्टार्ट किया हुआ है ये सिर्फ हमारा Financial Management को लेकर है, और Financial Management में हमारे सामने ये तीन क्वेश्चंस आते हैं, कितने पैसे की जरूरत है, रिसोर्सेज क्या होंगे, प्रॉफिट होगा तो प्रॉफिट का हम डिवीजन कैसे करने वाले हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर। नेक्स्ट टॉपिक है कि Financial Management का क्या रोल है, क्या भूमिका है Financial Management की, वित्तीय प्रबंध की। तो पहला रोल जो Financial Management अदा करता है क्या, determination of the fixed asset. Financial management से हमको ये पता लग जाता है कि अपने को फिक्स एसेट्स कितनी चाहिए, फिक्स एसेट्स कितनी चाहिए, तो फिक्स एसेट्स के अंदर लगाने के लिए पैसा कितना चाहिए। तो हमारे पास Financial Management का जो पहला रोल है वो यही पता करना है कि फाइनेंस जो हमारी फिक्स्ड एसेट्स हैं उस फिक्स एसेट्स का डिटर्मिनेशन हो जाता है, निर्धारण हो जाता है कि कितनी फिक्स एसेट्स चाहिए और उन फिक्स एसेट्स के लिए कितना कितना पैसा चाहिए, प्लांट में कितना पैसा लगाना है, मशीन में कितना पैसा लगाना है, फर्नीचर में कितना पैसा लगाना है। जितने भी हमारी ऐसी एसेट्स होती हैं जो लॉन्ग टर्म में काम आने वाली है, हम उनका डिटर्मिनेशन कर लेते हैं और उनके लिए कितना कितना पैसा चाहिए होगा। इन सारी बातों का जवाब हमको Financial Management में मिल जाता है। दूसरी बात, determination of the current assets. Current assets में आपको पता है क्या क्या आता है, prepaid expenses, stock, debtors, cash, bank, bill receivable, ये सारी के सारे टॉपिक हमारे अकाउंट्स के हैं। तो ये सारे टॉपिक्स हमारे करंट एसेट्स के हुए। तो करंट एसेट्स का भी डिटर्मिनेशन हमको करना होता है। हमको ये पता लग जाता है कि डेटर्स में कितना टाइम तक पैसा लगा रहता है, स्टॉक के लिए कितना पैसा चाहिए होगा, तो हमको पता लगाना होता है Financial Management के ही थ्रू। Financial Management हमको ये बता देता है कि हमको करंट एसेट्स के लिए कितना वर्किंग कैपिटल मेंटेन करना होगा और उसका डिटर्मिनेशन कैसा होगा। ये सारी बातें Financial Management के अंदर हमको जवाब मिल जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा long term and the short term resources. देखो पहले दो स्टेप्स में हमने क्या किया, फिक्स्ड एसेट्स के बारे में पता लगाया, फिक्स्ड एसेट्स के लिए कितना पैसा आएगा, कितना चाहिए, ठीक है, फिक्स्ड एसेट्स कौन कौन सी चाहिए, पैसा कितना चाहिए, करंट एसेट्स कौन कौन सी हो सकती हैं, पैसा कितना चाहिए होगा, चाहिए होगा पता लग गया। अब हम क्या करेंगे, रिसोर्सेज का पता लगाएंगे। अब हम ये देखेंगे कि लॉन्ग टर्म रिसोर्सेज हमारे पास कौन कौन से हमारे पास ऑप्शन अवेलेबल है, फिर शॉर्ट टर्म रिसोर्सेज हमारे पास कौन कौन से अवेलेबल है, क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए हो सकता है कि हमारे पास share capital, preference share capital, debenture, long term के अंदर ये सारी बातें हमको मिल जाती है। शॉर्ट टर्म के अंदर हो सकता है कि हम किसी से पैसा उधार ले लें दो महीने के लिए, चार महीने के लिए, क्रेडिटर्स बन जाएं, किसी से हम गुड्स सप्लाई ले, ले लें, उनको पेमेंट हम पांच महीने के बाद दें, तो वो होते हैं हमारे शॉर्ट टर्म रिसोर्सेज। तो थर्ड नंबर पे आकर हमको long term and the short term resources की डिटर्मिनेशन करनी होती है कि हमारे पास लॉन्ग टर्म रिसोर्सेज कौन से अवेलेबल हैं और शॉर्ट टर्म रिसोर्सेज कौन से अवेलेबल हैं। इसके बाद हमको फोर्थ नंबर पे यह देखना होता है कि वेरियस डिटर्मिनेशन को करनी होती है लॉन्ग टर्म रिसोर्सेज की। Long term resources, long term finance के कौन से रिसोर्सेज हैं? लॉन्ग टर्म फाइनेंस के रिसोर्सेज के अंदर equity share capital, preference share capital, debentures, bonds, bank के लॉन्ग टर्म के लिए हुए हमने लोन, ये सारे लॉन्ग टर्म रिसोर्सेज होते हैं, प्लस रिटेन्ड अर्निंग, ये सारे हमारे होते हैं लॉन्ग टर्म फाइनेंस के रिसोर्सेज। इन सारे रिसोर्सेज को भी हम डिटरमाइन, डिटरमाइन करते हैं, निर्धारण करते हैं कि यहां यहां से कहां कहां से कितनी कितनी मात्रा में हमारे लिए पैसा आ सकता है। ठीक है, फिफ्थ जो Financial Management का रोल है वो क्या है? Determination of the various items of the profit and loss account. Profit and loss account की जो डिफरेंट डिफरेंट आइटम्स होती हैं हम उनको भी निर्धारण कर लेते हैं, उसकी भी डिटर्मिनेशन पहले से ही एडवांस में कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल हमको इंटरेस्ट पे करना होगा। इंटरेस्ट हम क्यों पे करते हैं? क्योंकि हमने कहीं से लोन लिया है या डिबेंचर्स की वजह से पैसा हमारे पास आया है, तो उसकी वजह से इंटरेस्ट पे करना होगा। अब इंटरेस्ट हम कहां लिखेंगे? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। इसी तरह से डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन किसके ऊपर लगता है? फिक्स एसेट्स के ऊपर। अब फिक्स एसेट्स के बारे में अगर हम सोच रहे हैं तो उसके साथ डेप्रिसिएशन भी तो सोचना पड़ेगा। अब डेप्रिसिएशन की कहानी कहां पे आती है? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। इसी तरह से डिस्काउंट की बात आती है, डिफरेंट डिफरेंट आइटम्स के ऊपर हमारे पास डिस्काउंट का टॉपिक भी आता है और डिस्काउंट हमारा रिलेट होता है लिक्विडिटी के साथ। तो ये सारी बातें करते हुए हमको Financial Management का जो रोल होता है वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की वेरियस आइटम्स को भी आइडेंटिफाई हमको करना होता है। तो इस टॉपिक के अंदर हमने सिर्फ इतनी सी बात सीखी है कि Financial Management का रोल क्या है। पहला रोल, फिक्स एसेट का निर्धारण करो, फिक्स एसेट्स कितनी के चाहिए, कौन-कौन सी चाहिए, पैसा उसके लिए कितना चाहिए होगा। दूसरी बात, करंट एसेट्स में पैसा कहां-कहां लगने के लिए चाहिए। तीसरी बात, लॉन्ग टर्म रिसोर्सेज कौन से हैं, शॉर्ट टर्म रिसोर्सेज कौन से हैं। चौथी बात, लॉन्ग टर्म फाइनेंस के रिसोर्सेज कौन से हैं। फिर पांचवी बात, various items of the profit and loss account, उसको भी हमने डिटरमाइन करना है कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर हमको कौन-कौन सी आइटम्स लिखनी पड़ सकती हैं। तो ये था हमारा छोटा सा टॉपिक जो हमने स्टडी किया है Financial Management का। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम नेक्स्ट टॉपिक स्टडी करने वाले हैं जो हो सकता है कि Financial Decision को लेकर हो या हो सकता है कि financial planning को लेकर हो। तो मिलते हैं जल्दी से नेक्स्ट वीडियो में, इसी चैप्टर का नेक्स्ट टॉपिक हम कंटिन्यू करेंगे।